नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका Dahman gk classes में हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। दोस्तों, आज हम राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा आयोजित सीईटी स्नातक स्तर 2022 एग्जाम का जो द्वितीय चरण था उसका पेपर हम हल करने जा रहे हैं। दोस्तों, वीडियो पूरा ज़रूर देखना क्योंकि एग्जाम में प्रश्न रिपीट हो सकते हैं। जो रीट की एग्जाम होगी उसमें भी क्वेश्चन आ सकते हैं, रिपीट हो सकते हैं। और यदि दोस्तों चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस वर्ष अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ था? किस वर्ष अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय किया गया था? तो दोस्तों इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 1856 ईस्वी में अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ था। और इसमें डलहौजी की हड़प नीति जो थी उसके तहत अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? विजय सिंह पथिक टोडगढ़ जेल में रखा गया था इनको, अर्जुन लाल सेठी बेलूर जेल में रखा गया था, केसरी सिंह बारहठ को हजारीबाग जेल में रखा गया था, जोरावर सिंह को बरेली जेल में नहीं रखा गया था। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा option D, Zorawar Singh Bareilly jail. ये दोस्तों सुमेलित नहीं है। अगला है, राजस्थान महिला परिषद की स्थापना उदयपुर में उन्नीस सौ सैंतालीस में किसके द्वारा हुई थी? Option A Aruna Rai, option B है Indumati Goenka, option C Durgavati Devi, option D Shanta Trivedi. इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी शांता त्रिवेदी के द्वारा राजस्थान महिला परिषद की स्थापना उदयपुर में उन्नीस सौ सैंतालीस में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, जमनालाल बजाज ने स्थापना की थी जयपुर प्रजामंडल की, मेवाड़ प्रजामंडल, सीकर प्रजामंडल, मारवाड़ प्रजामंडल। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जयपुर प्रजामंडल। जमनालाल बजाज ने जयपुर प्रजामंडल की स्थापना की थी।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन से देशी रियासतों के स्वतंत्रता आंदोलन को समर्थन समर्थन देना प्रारंभ किया था? ऑप्शन ए नागपुर अधिवेशन, ऑप्शन बी हरिपुरा अधिवेशन उन्नीस, ऑप्शन सी अमृतसर अधिवेशन और ऑप्शन डी लखनऊ अधिवेशन। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हरिपुरा अधिवेशन जो हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, इस अधिवेशन से देशी रियासतों के स्वतंत्रता आंदोलन को समर्थन देना प्रारंभ किया था। अगला क्वेश्चन, ब्रिटिश भारत की राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किए जाने के समय भारत का वायसराय कौन था? जब भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी उस समय भारत का वायसराय कौन था? Option A Lord Ripon, Lord Dalhousie, Lord Hardinge, Lord Dufferin. तो इसमें हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड हार्डिंग के समय भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी। अगला क्वेश्चन है, खेड़ा किसान आंदोलन की नेताओं के नेतृत्व में हुआ था? ऑप्शन ए गांधी जी और वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन बी वल्लभ भाई पटेल और वासुदेव बलवंत फड़के, ऑप्शन सी गांधी जी और विजय सिंह पथिक, ऑप्शन डी सीताराम दास और विजय सिंह पथिक। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गांधी जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में खेड़ा किसान आंदोलन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, गदर जर्नल का पहला अंक किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? Option A Urdu, option B Marathi, option C Punjabi, option D Gujarati. तो इसमें आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उर्दू भाषा में गदर जर्नल का पहला अंक प्रकाशित किया गया था। कौन सी भाषा में? उर्दू भाषा में। अगला क्वेश्चन है, भारत के गवर्नर जनरल की परिषद में प्रथम बार एक भारतीय सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान किस अधिनियम में किया गया था? ऑप्शन है हमारे ऑप्शन ए भारतीय परिषद अधिनियम 1919, ऑप्शन बी भारतीय परिषद अधिनियम 1909, ऑप्शन सी भारतीय परिषद अधिनियम 1861, ऑप्शन डी भारतीय परिषद अधिनियम 1896। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के द्वारा भारत में गवर्नर जनरल की परिषद में प्रथम बार एक भारतीय सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके प्रयासों से एज ऑफ कंसेंट बिल अठारह सौ इक्यानवे पारित हुआ था? एज ऑफ कंसेंट बिल किसके प्रयासों से पारित हुआ था? ऑप्शन हमारे B M Malabari, option B Bal Gangadhar Tilak, option C Harivilas Sarda, option D Mahadev Govind Ranade. तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा option A B M Malabari. अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ठाकुर कुशाल सिंह ने किस जगह विद्रोहियों का नेतृत्व किया? ऑप्शन हमारे option A Kota, option B Nasirabad, option C Auwa, option D Erinpura. तो दोस्तों इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आउवा में ठाकुर कुशाल सिंह ने विद्रोहियों का नेतृत्व किया था। अगला क्वेश्चन है, अर्ली चौहान डायनेस्टीज के लेखक हैं जी ए ग्रियर्सन, ऑप्शन बी है Dasharath Sharma, option C G H Oja, option D G N Sharma. तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा option B Dasharath Sharma early Chauhan dynasties के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन है, मेवात क्षेत्र के अलवर जिले में जन्म लेने वाले प्रसिद्ध संत थे। मेवात क्षेत्र के अलवर जिले में जन्म लेने वाले प्रसिद्ध संत थे। Option A Sundardas, option B Garibdas, option C Laldas, option D Hariramdas. तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा तेरह का में सी हो जाएगा, ऑप्शन सी लालदास। लालदास का जन्म अलवर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, इजलास खास का गठन किया था। इजलास खास का गठन किया गया था। ऑप्शन ए महाराज बन्ने सिंह ने, ऑप्शन बी महाराजा अजीत सिंह ने, ऑप्शन सी महाराणा सज्जन सिंह ने और ऑप्शन डी राणा भगवंत सिंह ने। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महाराणा सज्जन सिंह ने इजलास खास का गठन किया था।
अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करना है हस्तशिल्प उत्पाद है और स्थान। बादला, नमदा, पावरजाई और खेसला। तो बादला कहाँ पर है? बादला तो है जोधपुर में। नमदा कहाँ पर है? नमदा टोंक के प्रसिद्ध है। पावरजाई कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। और जो खेसला है वो कहाँ का प्रसिद्ध है? लेटा। ठीक है, तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। और जिसमें हमारे आंसर हो जाएंगे बादला कहाँ पर है? जोधपुर में बनता है। नमदा टोंक, पावरजाई जयपुर और खेसला लेटा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, मारवाड़ के किस शासक ने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी? Option A Uday Singh, option B Ajit Singh, option C Rao Chandrasen, option D Rao Amar Singh. तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राव चंद्रसेन ने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी। राव चंद्रसेन को मारवाड़ का प्रताप भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सीताराम लालस का संबंध रहा है राजस्थानी नृत्यों से, ऑप्शन बी है राजस्थानी शब्दकोश से, ऑप्शन सी राजस्थानी लोक जीवन से, ऑप्शन डी राजस्थानी लोक कला से। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सीताराम लालस का संबंध है राजस्थानी शब्दकोश से। किसे है? राजस्थानी शब्दकोश से सीताराम लालस का संबंध है। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर के भाटी राजवंश की कुलदेवी कौन है? Option A Latiyal Mata, option B Tanotiya Mata, option C Awra Mata, Awri Mata, option D Swangiya Mata. तो दोस्तों इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी स्वांगिया माता जो है वो जैसलमेर के भाटी राजवंश की कुलदेवी है। अगला क्वेश्चन, बूंदी रियासत के अंतिम आधिकारिक शासक कौन थे? ऑप्शन ए महाराव राजा राम सिंह, महाराजा राजा बहादुर सिंह, महाराव राजा रघुवीर सिंह, महाराव राजा ईश्वरी सिंह। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा महाराव राजा बहादुर सिंह बूंदी रियासत के अंतिम आधिकारिक शासक थे।
अगला क्वेश्चन है, हरिदेव जोशी पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? बांसवाड़ा में, उदयपुर में, जयपुर में, अलवर में। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा जयपुर में। कहाँ पर स्थित है? जयपुर में। अगला क्वेश्चन है, बेंगती गांव फलोदी में किस लोक देवता का मुख्य मंदिर स्थित है? Option A Tallinath ji, option B Hadbuji, option C Pabuji, option D Mallinath ji. तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हड़बूजी का मुख्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? बेंगटी गांव है जो कि फलोदी जोधपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन, गुरुद्वारा बुद्ध जोड़, गुरुद्वारा बूढ़ा जोड़, इसमें बुद्ध लिखा हुआ है, बूढ़ा जोड़, गुरुद्वारा बूढ़ा जोड़ राजस्थान के किस जिले में स्थित है? Option A Jaipur, option B Shri Ganganagar, option C Ajmer, option D Kota. तो इसमें हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी श्री गंगानगर में गुरुद्वारा बूढ़ा जोड़ स्थित है। <coughs> अगला क्वेश्चन, भीलों द्वारा लड़की के विवाह के समय घर की दीवार पर बनाए जाने वाले लोक देवी के चित्र को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है ए तहनिशा, ऑप्शन बी मांडना, ऑप्शन सी फड़, ऑप्शन डी भराड़ी। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भराड़ी। भीलों द्वारा लड़की के विवाह के समय घर की दीवार पर बनाए जाने वाले लोक देवी की चित्र को भराड़ी कहा जाता है। अगला है, चित्तौड़गढ़ दुर्ग के प्रथम द्वार पाडन पोल के पास बने चबूतरे पर निम्न में से किसका स्मारक बना हुआ है? जयमल राठौड़, पत्ता सिसोदिया, कल्ला राठौड़, रावत बाग सिंह। तो इसमें हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी रावत बाग सिंह का स्मारक पाडन पोल के पास बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही विकल्प चुनना है। गोविंद, गोविंद का क्या होगा? द्वार दीपिका। क्या होगा? द्वार दीपिका। नाथा वास्तु मंजरी, मंडन देवमूर्ति प्रकरण और कुंभा संगीत राज। ठीक है, तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा एक। अगला क्वेश्चन, लोक कथा देवनारायण जी की फड़ के गायन में कौन सा वाद्य यंत्र प्रयोग में लाया जाता है? ऑप्शन ए मंजीरा, ऑप्शन बी चंग, ऑप्शन सी जंतर, ऑप्शन डी खड़ताल। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जंतर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की वह परंपरा जिसमें दूल्हे की बारात के घर से चले जाने के बाद घर की स्त्रियों द्वारा लोक नाट्य किया जाता है कहलाता है। ऑप्शन ए स्वांग, ऑप्शन बी ख्याल, ऑप्शन सी टूटिया, ऑप्शन डी रम्मत। तो दोस्तों इसको कहते हैं टूटिया। क्या कहते हैं इसको? टूटिया कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सन 1907 में चूरू में स्वामी गोपाल दास ने किस सभा की स्थापना की थी? स्वामी गोपाल दास ने किस सभा की स्थापना की थी? बाल भारत सभा, देश हितैषिणी सभा, सर्वहितकारिणी सभा, परोपकारिणी सभा। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना 1907 में चूरू में स्वामी गोपाल दास ने की थी। अगला क्वेश्चन, कवि एवं चित्रकार नागरी दास के रूप में कौन प्रसिद्ध था? कवि एवं चित्रकार नागरी दास के रूप में कौन प्रसिद्ध था? Option A Krishnadeva, option B Raja Saman Singh, option C Vrindavan Das, option D Rana Kumbha. तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राजा सावन सिंह जो था वो नागरी दास के रूप में प्रसिद्ध था। अगला क्वेश्चन, जयदयाल सोनी और चेतराम संबंधित है। जयदयाल सोनी और चेतराम संबंधित है। ऑप्शन ए है तुर्रा कलंगी ख्याल से, जयपुरी ख्याल से, शेखावाटी ख्याल से, हेला ख्याल से। तो इसमें आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन ए तुर्रा कलंगी ख्याल से।
अगला क्वेश्चन है, कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किस कला से है? कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किस कला से है? ऑप्शन ए थेवा कला, ऑप्शन बी कुंदन कला, option C terracotta, option D blue pottery. तो दोस्तों इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ब्लू पोट्री से कृपाल सिंह शेखावत का संबंध था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा युद्ध वर्ष सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए खातौली का युद्ध 1517, खानवा का युद्ध 1527, सामेल का युद्ध पंद्रह और हरमाड़ा का युद्ध पंद्रह सौ सत्तावन। तो इसमें दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सामेल का जो युद्ध है वो दोस्तों सुमेलित नहीं है। गिरी सोमेल का जो युद्ध होता है वो होता है पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पुरातत्विक स्थल से यूनानी शासक मिनांडर की मुद्राएं प्राप्त हुई हैं? Option A Balathal, option B Ganeshwar, option C Bairat, option D Ahad. तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बैराट से हमें, ऑप्शन सी बैराट से हमें यूनानी शासक मिनांडर की मुद्राएं प्राप्त होती हैं। अगला क्वेश्चन है, फुतुहात ए आलमगीरी के लेखक कौन है? फुतुहात ए आलमगीरी के लेखक कौन है? Option A Firoz Shah Tughlaq, option B Ishwardas Nagar, option C Aurangzeb, option D Dara Shikoh. इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ईश्वरदास नागर फुतुहात ए आलमगीरी के लेखक हैं। अगला question, Rajasthan school of arts की स्थापना किसने की? Option A Sawai Jai Singh, option B Maharaja Sawai Ram Singh द्वितीय, ऑप्शन सी मान सिंह प्रथम और ऑप्शन डी मिर्जा राजा जयसिंह। तो इसमें आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी महाराजा सवाई राम सिंह द्वितीय ने राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन, पंजाब के मैदानी इलाकों से मानसून पीछे हटने लगता है मध्य जुलाई में, मध्य अक्टूबर में, मध्य सितंबर में और दिसंबर में। तो इसमें आंसर हो जाएगा मध्य सितंबर में। मध्य सितंबर में पंजाब के मैदानी इलाकों से मानसून पीछे हटने लगता है, यानी कि मानसून के प्रत्यावर्तन का काल माना जाता है, मानसून लौटना शुरू हो जाता है। <coughs> अगला क्वेश्चन, भारत का प्रधान देशांतर निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं गुजरता है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु से नहीं गुजरता। ऑप्शन डी तमिलनाडु से प्रधान देशांतर नहीं गुजरता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? मैंगो सावर्स तमिलनाडु सही है, चेरी ब्लॉसम कर्नाटक सही है, नार्वेस्टर्स पश्चिम बंगाल सही है, बारदोली छिड़ा केरल, यह सुमेलित नहीं है। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी सुमेलित नहीं है, बाकी के ए बी सी सुमेलित हैं। कोयला क्षेत्र के पास स्थित लौह इस्पात उद्योग केंद्र है। Option A Bhadravati, option B Bokaro, option C Jamshedpur, option D Salem. इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बोकारो। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा फसल उत्पादक राज्य सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन है चावल पश्चिम बंगाल, ये सही है, चावल पश्चिम बंगाल में होते हैं। गेहूं उत्तर प्रदेश सही है, चाय गुजरात और जूट असम। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा चाय जो है वो गुजरात में उत्पादक राज्य, जो प्रमुख उत्पादक राज्य चाय का वो गुजरात नहीं है बल्कि क्या है, असम है। अगला क्वेश्चन, कैलाश श्रृंखला हिस्सा है महान हिमालय का, लघु हिमालय का, शिवालिक का, ट्रांस हिमालय का। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ट्रांस हिमालय का। अगला क्वेश्चन है, धूमिल तेंदुआ राष्ट्रीय उद्यान निम्न में से किस राज्य में स्थित है? धूमिल राष्ट्रीय उद्यान, तेंदुआ राष्ट्रीय उद्यान है वो कौन से राज्य में स्थित है? Option A Madhya Pradesh, option B Tripura, option C Assam, option D Himachal Pradesh में। तो इसमें आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी त्रिपुरा में। अगला क्वेश्चन है, सुंदरी और मैंग्रोव वृक्ष, सुंदरी और मैंग्रोव वृक्ष पाए जाते हैं अर्धशुष्क क्षेत्रों में, ज्वारीय वनों में, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में, मानसूनी वनों में। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ज्वारीय वनों में। कहां पर? ज्वारीय वनों में सुंदरी और मैंग्रोव के वन वृक्ष पाए जाते हैं। <coughs> अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के बालाघाट, छिंदवाड़ा और झाबुआ जिले निम्न से किस खनिज के उत्पादन हेतु जाने जाते हैं? चौवालीस का में ऑप्शन है हमारे, ऑप्शन ए तांबा, option B manganese, option C अभ्रक, ऑप्शन डी बॉक्साइट। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मैंगनीज। बालाघाट, छिंदवाड़ा और झाबुआ जो जिले हैं वो मैंगनीज के उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा झील राज्य सुमेलित नहीं है? लोनार महाराष्ट्र, लोनार झील कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। चिल्का उड़ीसा में, पुलिकट कर्नाटक में और भीमताल उत्तराखंड में। तो इसमें सुमेलित कौन सी नहीं है? पुलिकट झील है और कर्नाटक में ये सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर क्या थी? ऑप्शन ए बत्तीस पॉइंट नौ सात, ऑप्शन बी अट्ठाईस पॉइंट चार चार, ऑप्शन सी अट्ठाईस पॉइंट चार एक और ऑप्शन डी इक्कीस पॉइंट तीन एक। इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इकतीस इक्कीस पॉइंट तीन एक प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा लिफ्ट नहर लाभान्वित जिले सुमेलित नहीं है? कुंवर सेन गंगानगर बीकानेर, कुंभाराम आर्य जैसलमेर बाड़मेर, डॉक्टर करणी बीकानेर जोधपुर, जयनारायण व्यास जैसलमेर जोधपुर। तो सुमेलित कौन सा नहीं है? इसमें आ जाएगा कुंभाराम आर्य जो लिफ्ट नहर है जैसलमेर बाड़मेर से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से बालू का स्तूप प्रचलित पवन की दिशा के समानांतर विकसित होते हैं? Option A सीफ, option B parabolic, option C barchan, option D अनुप्रस्थ। इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सीफ। अगला क्वेश्चन, काला गुमान और तीखी क्षेत्र खालिस्तान उत्पादन हेतु जाने जाते हैं। ऑप्शन ए गार्नेट के, ऑप्शन बी पन्ना के, ऑप्शन सी कैल्साइट के, ऑप्शन डी गिया पत्थर के। तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी पन्ना के। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का एकमात्र स्थलीय उल्कापिंड प्रहार क्रेटर एमसीआई स्थित है। Option A Ramgarh Bara, option B है रामगढ़ अलवर, रामगढ़ झुंझुनू, रामगढ़ सीकर। इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रामगढ़ बारा। अगला है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा वन्यजीव अभयारण्य जिला सुमेलित नहीं है? शौरसेन बारा सुमेलित है, वन विहार धौलपुर सुमेलित है, बंद बारेठा भरतपुर में है सुमेलित है, केसरबाग उदयपुर सुमेलित नहीं है।
अगला क्वेश्चन, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार दोस्तों जालोर, सीकर, नागौर और झुंझुनू निम्नलिखित में से किस जलवायु प्रदेश में शामिल हैं? Option A B W H W, option B B S H W, option C B W K W और ऑप्शन डी है बी एस के डब्ल्यू। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी BSHW। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की निम्नलिखित पर्वत चोटियों को ऊंचाई के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। ऊंचाई के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जरगा, रघुनाथगढ़, सज्जनगढ़ और लीलागढ़। अगला क्वेश्चन है, मानसून 2021 के दौरान निम्न में से किस जिले में असामान्य सामान्य से 60% ज्यादा वर्षा हुई? Option A Banswara, option B Sikar, option C Churu, option D Barmer. तो दोस्तों इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चूरू में 60% ज्यादा वर्षा हुई थी। अगला क्वेश्चन, अल्फीसोल्स मृदा पाई जाती है जयपुर, दौसा, अलवर में, ऑप्शन बी है कोटा बारा बूंदी में, ऑप्शन सी है सिरोही पाली में, ऑप्शन डी है जैसलमेर बाड़मेर में। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जयपुर, दौसा, अलवर में अल्फीसोल्स मिट्टी पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जिले में अधिकतम आरक्षित वन क्षेत्र है? ऑप्शन ए सिरोही, उदयपुर, करौली, बारा। इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उदयपुर में अधिकतम आरक्षित वन क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन है, दोहद येलो किस फसल की उन्नत किस्म है? दोहद येलो किस फसल की उन्नत किस्म है? गन्ना, चना, गेहूं, मूंगफली। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चना। दोहद येलो चना की उन्नत किस्म है, चने की उन्नत किस्म है। अगला क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान के किन जिलों में अनुसूचित जनजाति का जिले की कुल जनसंख्या में प्रतिशत सबसे कम पाया गया है? बीकानेर और अजमेर, नागौर और चूरू, बीकानेर और नागौर, चूरू और गंगानगर। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा बीकानेर और नागौर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला राजस्थान का अधिकतम फेल्सपार उत्पादक है? फेल्सपार सर्वाधिक कहां पर होता है? Option A Ajmer, Nagaur, Pali, Rajsamand. इसमें हमारा आंसर हो जाएगा अजमेर में सर्वाधिक फेल्सपार होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से कौन अध्यारोपित नदी का उदाहरण है? अध्यारोपित नदी का उदाहरण घग्गर, माही, बनास, जाखम। इसमें आंसर हो जाएगा बनास जो नदी है वो अध्यारोपित नदी का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का महाधिवक्ता कार्यालय राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के अनुसार राजस्थान राज्य के गठन पर अस्तित्व में आया। नंबर दो का कथन है, जीसी कासलीवाल राजस्थान राज्य के प्रथम महाधिवक्ता बने। निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? तो दोस्तों इसमें हो जाएगा हमारा दोनों कथन सही है, पहला और दूसरा दोनों कथन सही है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान विधानसभा का सदस्य रहे बिना कोई व्यक्ति कितने महीने तक राजस्थान में मंत्री पद पर रह सकता है? ऑप्शन ए तीन महीने, चार महीने, छह महीने, बारह महीने। तो इसका आंसर हो जाएगा छह महीने। छह महीने तक मंत्री पद पर रहा जा सकता है बिना विधानसभा का सदस्य बने हुए। अगला क्वेश्चन है, आपातकालीन प्रावधानों के बारे में निम्न से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन ए अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपातकाल मंत्रिमंडल की लिखित सहमति के आधार पर ही लाया जा सकता है। राष्ट्रपति शासन किसी राज्य में अधिकतम तीन वर्षों तक लागू रह सकता है। राष्ट्रपति शासन राजस्थान राज्य में चार बार लागू रहा। और ऑप्शन डी है बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में सशस्त्र विद्रोह शब्द जोड़ा गया। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी का इसमें कथन जो है वो सत्य नहीं है, क्योंकि जो सशस्त्र विद्रोह शब्द है वो चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन, अटल सेवा केंद्र को क्या नाम, नया नाम दिया गया है? अटल सेवा केंद्र जो थे उसको नया नाम क्या दिया गया है? जन सुविधा केंद्र, ग्राम सुविधा केंद्र, ग्राम विकास केंद्र, राजीव गांधी सेवा केंद्र। तो अटल सेवा सेवा केंद्र तो जो बीजेपी की सरकार में थे तो वो अटल सेवा केंद्र बन जाता है, और कांग्रेस की सरकार आते ही राजीव गांधी सेवा केंद्र बन जाते हैं। अगला क्वेश्चन, वर्तमान में राजस्थान राज्य उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या है। वर्तमान में राजस्थान हाईकोर्ट में राजस्थान उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? ऑप्शन सी इसमें सही हो जाएगा पचास। कितनी? पचास। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार ने विधायक क्षेत्रीय विकास योजना में 2021-22 के लिए विधायक निधि बढ़ाकर कर दी है। Option C, option sorry option A तीन करोड़, ऑप्शन बी चार करोड़, ऑप्शन सी पाँच करोड़, ऑप्शन डी दस करोड़। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पाँच करोड़ रुपए की राशि बढ़ाकर कर दी गई है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनने से पहले जस्टिस पंकज मित्तल कहाँ के मुख्य न्यायाधीश थे? ऑप्शन ए पटना उच्च न्यायालय, ऑप्शन बी मद्रास उच्च न्यायालय, ऑप्शन सी गुजरात उच्च न्यायालय, ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में गलत युग्म राज्य का नाम विधानसभा सदस्य संख्या को चुनना है। मणिपुर साठ, मेघालय पचास, मिजोरम चालीस और सिक्किम बत्तीस। तो इसमें गलत युग्म कौन सा है? मेघालय, ऑप्शन बी इसमें हमारा आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के भाग छह में अनुच्छेद एक सौ बावन से अनुच्छेद दो सौ सैंतीस शामिल है। भाग छह मुख्य रूप से राज्य सरकार पर केंद्रित है। भाग छह आगे छह अध्यायों में विभक्त है और भाग सात केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है। तो कौन सा गलत है कथन इसमें? इसमें कथन है डी का जो कथन है वो गलत है। अगला है दोस्तों, कौन सा अनुच्छेद नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का उपबंध करता है? अनुच्छेद बयालीस, अनुच्छेद चौवालीस, अनुच्छेद तियालीस, अनुच्छेद पैंतालीस। तो इसमें आंसर हो जाएगा अनुच्छेद चौवालीस जो है वो समान सिविल संहिता का उपबंध करता है, सिविल कोड का उपबंध करता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार संपत्ति कर कब पेश किया गया था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ सत्तावन। तो इसमें आंसर हो जाएगा हमारा उन्नीस सौ सत्तावन में भारत में पहली बार संपत्ति कर पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आय लेखा का वर्तमान आधार वर्ष क्या है? सीएसओ ने दो हज़ार पाँच चार पाँच से बदलकर दो हज़ार ग्यारह बारह कर दिया है। ऑप्शन बी है सीएसओ ने दो हज़ार पाँच छः से बदलकर ग्यारह बारह कर दिया गया है। आरबीआई ने उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार से बदलकर दो हज़ार चार पाँच कर दिया है। आरबीआई ने दो हज़ार चार पाँच से बदलकर दो हज़ार ग्यारह बारह कर दिया है। तो इसमें हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए का, सीएसओ ने दो हज़ार पाँच चार पाँच से बदलकर दो हज़ार ग्यारह बारह कर दिया है।
अगला क्वेश्चन है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की मूल अवधारणा थी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की मूल अवधारणा थी। ऑप्शन ए सामाजिक न्याय और समानता के साथ विकास, ऑप्शन बी मानव संसाधन विकास, ऑप्शन सी मानव भलाई, ऑप्शन डी तेज और अधिक समावेशी विकास। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तेज और अधिक समावेशी विकास। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एकीकृत भुगतान इंटरफेस यूपीआई को लागू करने का सबसे संभावित परिणाम है? एफडीआई प्रवाह में भारी वृद्धि होगी। ऑप्शन बी है ऑनलाइन भुगतान के लिए मोबाइल वॉलेट की जरूरत नहीं होगी। ऑप्शन सी गरीबों को सब्सिडी का सीधा हस्तांतरण बहुत कारगर होगा। ऑप्शन डी लगभग दो दशकों में डिजिटल मुद्रा पूरी तरह से भौतिक मुद्रा की जगह ले लेगी। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑनलाइन भुगतान के लिए मोबाइल वॉलेट की जरूरत नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है, आय की समानता को मापा जा सकता है। आय की असमानता को मापा जा सकता है, कैसे मापा जा सकता है? ऑप्शन इसमें कथन दिए गए, एक है लोरेंज वक्र, गिनी गुणांक, गरीबी रेखा, सापेक्ष गरीबी। सही विकल्प हमने को चुनना है, तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन सी केवल एक, दो और चार। एक का सही है लोरेंज वक्र, दो का सही है गिनी गुणांक और चार का सही है सापेक्ष गरीबी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पीली क्रांति किससे संबंधित नहीं है? पीली क्रांति किससे संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए तिल, सरसों, चना, खाद्य तेल। तो इसमें आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पीली क्रांति चने से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में कृषि आयकर लगाने वाला पहला राज्य है? कृषि आयकर लगाने वाला पहला राज्य मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, बिहार। तो इसमें आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बिहार। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कर भारतीय संविधान की राज्य सूची के अंतर्गत आता है? स्टाम्प शुल्क, कस्टम शुल्क, लग्जरी टैक्स, मनोरंजन टैक्स। तो इसमें सही कौन सा है? इसमें तीन और चार का सही है, यानी कि लग्जरी टैक्स और मनोरंजन जो टैक्स है वो राज्य सूची के अंतर्गत आता है। अगला कथन है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे ई कॉमर्स के तीन चरण नहीं माना जाता है? निम्नलिखित में से किसे ई कॉमर्स के तीन चरण नहीं माना जाता है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संरक्षण।
अगला क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग ने सिफारिश की कि राज्यों की वर्टिकल हिस्सेदारी ऑप्शन ए 2021-22 से 2025-26 तक इकतालीस प्रतिशत रखी जाए, ऑप्शन बी 2020-21 से 2024-25 तक बयालीस प्रतिशत रखी जाए, ऑप्शन सी 2018-19 से 2022-23 तक चालीस प्रतिशत रखी जाए, ऑप्शन डी 2017-18 से 2021-22 तक तिरालीस प्रतिशत रखी जाए। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 2021-22 से 2025-26 तक इकतालीस प्रतिशत प्रतिशत रखी जाए। अगला क्वेश्चन, गेहूं एवं दलहन पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन राजस्थान में किस वर्ष प्रारंभ किया गया? ऑप्शन ए 2006-7 में, ऑप्शन बी है 2007-8 में, 2008-9 में, 2009-10 में। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2007-8 में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए था नीचे दिए कूट से सही उत्तर चुनना है। Rajasthan state chemical works, hitech glass factory, Mewar sugar mill, JK cement work works कहाँ पर है? तो दोस्तों इसमें हमारा हो जाएगा राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स तो डीडवाना में है, हाईटेक ग्लास फैक्ट्री धौलपुर में है, मेवाड़ शुगर मिल भोपाल सागर में है और जेके सीमेंट वर्क्स कहाँ पर है? निम्बाहेड़ा में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, राजस्थान जन आधार प्राधिकरण अधिनियम 2020 प्रभावी हुआ है 18 दिसंबर 2019 से, 3 मार्च 2020 से, 7 मई 2020 से, 31 दिसंबर 2020 से। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा 18 दिसंबर 2019 से। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रमुख सरसों उत्पादक जिलों का सही युग्म है अजमेर, नागौर, बीकानेर, जैसलमेर, अलवर, जयपुर, करौली, सवाई माधोपुर। तो इसमें हमारा आंसर आ जाएगा अलवर, जयपुर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के सकल राज्य मूल्य वर्धन में आधार 2011-12 में कीमतों पर वर्ष 2021-22 में अग्रिम अनुमान कृषि और संबंध क्षेत्र का योगदान है। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हो जाएगा 28.85 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के लिए जल जीवन मिशन योजना में केंद्र और राज्य की सहभागिता क्रमशः है। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों दोनों की सहभागिता है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, केंद्र और राज्य की सहभागिता फिफ्टी फिफ्टी है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष में राजस्थान की पहली हस्तशिल्प नीति जारी की गई? ऑप्शन ए 2019, 2018, 2022, 2021। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा 2022 में राजस्थान की पहली हस्तशिल्प नीति जारी की गई थी।
अगला क्वेश्चन है, industrial park rating system report 2.0 के अनुसार राजस्थान में कितने पार्कों को लीडर के रूप में दर्जा दिया गया है? 11, 14, 17, 20। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा 17, ऑप्शन सी का इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित से कौन सा सिंचाई परियोजना जिला सम्मिलित नहीं है? पांचना करौली, मानसी वाकल डूंगरपुर, औराई चित्तौड़गढ़, गुड़ा बूंदी। तो दोस्तों इसमें आंसर हो जाएगा मानसी वाकल डूंगरपुर में नहीं है, बल्कि कहाँ पर है? उदयपुर में है। अगला क्वेश्चन है, रिको द्वारा चार एग्रो फूड पार्क विकसित किए गए हैं। रिको द्वारा चार एग्रो फूड पार्क विकसित कहाँ किए गए हैं? तो दोस्तों इसमें आंसर हो जाएगा जोधपुर, कोटा, अलवर और श्री गंगानगर में रिको द्वारा चार एग्रो फूड पार्क स्थापित किए गए हैं, विकसित किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में 2300 करोड़ रुपए की 119 किलोमीटर की छह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में। कहां पर है? मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने किस शहर में जुलाई 2022 को पांचवें global film tourism conclave GFTC का उद्घाटन किया? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मुंबई। अगला क्वेश्चन है, 2022-23 के लिए निम्नलिखित में से कौन से देश को संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य रूप में निर्वाचित किया गया है? तो इसमें हो जाएगा भारत। भारत को सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2000, एक मिनट वापस देखते हैं इसको। वर्ष 2022-23 के लिए निम्नलिखित में से कौन से देश को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य रूप में निर्वाचित किया गया है? तो इसमें दोस्तों आ जाएगा गेबोन आएगा इसमें, ऑप्शन डी गेबोन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के छठे वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? राजस्थान के छठे वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? के के गोयल, डॉक्टर ज्योति किरण, प्रदुमन सिंह, मानिकचंद सुराणा। तो इसमें आंसर हो जाएगा हमारा प्रदुमन सिंह। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के बजट 2021-22 में इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना में कितनी राशि तक ब्याज मुक्त ऋण उपलब्ध करवाने की घोषणा की गई है? इसमें आंसर हो जाएगा हमारा पचास हजार रुपये तक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कैप्टिव एनिमल स्पॉन्सर स्कीम का उद्देश्य है, तो इसमें आंसर हो जाएगा हमारा जैविक उद्यानों के वन्य जीव को आमजन संस्था आदि को गोद देना। अगला क्वेश्चन है, प्लेनेट डी की यात्रा सूची द सोलह most romantic cities of earth में राजस्थान के किस शहर को 2022 में शामिल किया गया है? उदयपुर को। ऑप्शन सी उदयपुर इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ ने भारतीय नौसेना में सोनार प्रणाली के लिए परीक्षण मूल्यांकन सुविधा किस शहर से शुरू किया है? ऑप्शन सी कोची इसका आंसर हो जाएगा। राजस्थान की निम्नलिखित में से किसे जनवरी 2022 में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? गौरी माहेश्वरी। किसको? गौरी माहेश्वरी इसमें आंसर हमारा सही हो जाएगा। मई 2022 में बंगाल की खाड़ी में चक्रवाती तूफान का क्या नाम था? आंसर इसमें हो जाएगा अपना ऑप्शन सी आसानी। अगला क्वेश्चन है, एक फाइल सिस्टम में वर्तमान निर्देशिका से पथ को परिभाषित करता है। Relative path name. सूचना संचार के सभी पहलुओं को नियंत्रित करने के लिए नियमों का समूह कहलाता है। इसमें आंसर हो जाएगा प्रोटोकॉल। क्या कहलाता है? प्रोटोकॉल कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रिंटर की प्रिंट गुणवत्ता को में तथा प्रिंट गति को में मापा जाता है। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा प्रिंटर की जो प्रिंट गुणवत्ता को किसमें मापा जाता है, इसमें हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा डॉट्स पर इंच और पेजेस पर मिनट, डीपीआई और पीपीएम। अगला क्वेश्चन है, एमएस वर्ड के साथ कार्य करते समय कौन सा विकल्प फाइल मेनू में उपलब्ध नहीं होता है? हेडर एंड फुटर। क्या हो जाएगा इसमें? Header and footer. अगला क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर स्प्रेडशीट में क्या सही है यदि वर्तमान या सक्रिय सेल बी फोर है और अपने एंटर की दबाई है, तो इसमें आ जाएगा अपना आप सेल बी फाइव में होंगे। किसमें? आप सेल बी फाइव में होंगे। तो दोस्तों ये था अपना सीटी का पेपर। आगे के जो क्वेश्चन है वो साइंस और रीजनिंग के हैं, जो अपने रिट में नहीं है, इसलिए मैंने हल नहीं करवाया इसको। और दोस्तों आज का टॉपिक, आपके क्वेश्चन, आज के जो क्वेश्चन है वो आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइए। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए पेपर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।